पूरे देश से तस्वीर जो आ रही है, कुछ इस तरह की ही तस्वीर देखने को मिल रही है। कमोबेश हर जगह की स्थिति वैसी ही देखने को मिल रही है। CAA को लेकर लगातार विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। दिल्ली की बात कर ले तो 15 मेट्रो स्टेशन पहले जो दिल्ली के हैं, वहाँ एंट्री और एग्जिट गेट जो है वो बंद कर दिए गए थे। और बीच में खबर यह भी आई कि नोएडा में भी कुछ मेट्रो स्टेशन के एंट्री और एग्जिट गेट जो है बंद किए गए हैं। वहीं पूरे देश की बात कर ले तो हैदराबाद हो, बिहार की राजधानी पटना हो, सभी जगह से तस्वीर ऐसी ही आ रही है। एनआरसी और CAA को लेकर लोग जो हैं वो विरोध कर रहे हैं, सड़कों पर उतर आ रहे हैं। एक तरह से जन आंदोलन की तस्वीर जो है वो देखने को मिल रही है और लगातार CAA को वापस लेने की मांग लोगों की तरफ से की जा रही है। लेकिन इसी बीच कुछ तस्वीर इंटरेस्टिंग ये भी आ रही है कि जब मीडिया कर्मी पूछ रहे हैं लोगों से कि वो विरोध कर रहे हैं, किस चीज का ये विरोध है, CAA क्या है, किस बात को लेकर आपत्ति है, तो ज्यादातर लोग, यकीन मानिए ज्यादातर लोग ऐसे हैं कि उन्हें CAA कानून के बारे में जानकारी ही नहीं है। कुछ जगहों पर तो लोग ये कह रहे हैं कि वो महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करने के लिए उतरे हैं। तमाम जगह से जो तस्वीर आ रही है वहां ये विरोध प्रदर्शन की तस्वीर के बीच में लोगों से जब बात किया जा रहा है, जब मीडिया कर्मी लोगों से बातचीत कर रहे हैं, तो ज्यादातर लोग जो भीड़ का हिस्सा हैं, जो कह रहे हैं कि उन्हें बदलाव चाहिए, किस तरह का बदलाव चाहिए, किस बात पर उन्हें आपत्ति है, ये जानकारी ही नहीं है उन्हें। लगातार ये देखिए किस तरीके से इलाके से जब जब खबर आ रही है तो पुलिसकर्मी जो हैं वो आ, मोर्चा संभाले हुए हैं। लखनऊ, अमेठी, शाहजहांपुर और संभल, ये चार जगह की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए अलग-अलग जगहों पे किस तरीके से सड़कों पर उतरे हैं लोग। पॉलिटिकल पार्टीज भी जो हैं वो भी अपना विरोध दर्ज करा रही हैं। सपा के कार्यकर्ता हैं, सड़क पर बैठे हैं और शाहजहांपुर, लखनऊ, संभल, अमेठी, इस तरह की ही तस्वीर देखने को मिल रही है। एक तरह से कह सकते हैं कि आज भारत बंद का आह्वान जो किया गया था कि पूरे तरह से लोग सड़कों पर उतरेंगे, इसको देखते हुए पुलिस ने भी सतर्कता बढ़ाई थी। और खासकर अगर दिल्ली एनसीआर की बात करें तो यूपी में तो ये बात कह दी गई थी कि इस तरह के प्रदर्शन को हिंसक रूप अगर लेता है तो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और बल का प्रयोग पुलिस को वहां करना पड़ेगा। तो नोएडा से जो खबरें आ रही हैं, हिंसक प्रदर्शन तो देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन कमोबेश तस्वीर पूरे देश से इस तरीके से आ रही है। लोग सड़कों पर उतर आए हैं, लगातार विरोध हो रहा है। अमित शाह का जिक्र कर रहे हैं लोग कि जिस तरह से बातें अमित शाह कह रहे हैं वो बात नहीं है, बिल जो है वो सही नहीं है, कानून सही नहीं है, इसे वापस लिया जाए। संभल, अहमदाबाद और कुशीनगर की तस्वीर दिखा रही है। देखिए हिंसक प्रदर्शन बिल्कुल अलाउ नहीं है। अगर आप हिंसा करते पाए गए तो आप पर चार्जेस लगेंगे, हिरासत में ही नहीं लिया जाएगा, आप पर कार्रवाई भी होगी, ये बार-बार कहा जा रहा है। यूपी में किसी तरीके के हिंसक प्रदर्शन को सरकार की तरफ से कहा गया है कि अगर हिंसक प्रदर्शन में आप पाए जाते हैं कि आप हिंसा करते हुए देखे गए हैं या इस तरह के विरोध प्रदर्शन में जो कि हिंसक रूप अख्तियार कर रहा है उसमें आप शामिल हैं, तो आप पर सख्त कार्रवाई की जाएगी, सख्ती से निपटा जाएगा ऐसे प्रदर्शनकारियों पे। अगर आपको पीसफुल प्रोटेस्ट करना है तो आप पीसफुल प्रोटेस्ट कीजिए, लेकिन देखिए संभल में किस तरीके से आग लगा दी गई रोडवेज की बसेस को, ज्यादातर सरकारी संपत्तियों को नुकसान पहुंचाया जा रहा है और ये जो भीड़ निकल रही है सड़कों पर उन्हें भी ख्याल रखना होगा कि अगर आप विरोध दर्ज करा रहे हैं, लोकतंत्र है, आप अपना विरोध दर्ज कराइए, लेकिन इस तरीके से नहीं, ये हिंसा करके आप संविधान का आप भी उल्लंघन कर रहे हैं। हिंसा का कहीं भी हमारे कानून में, हमारे संविधान में कहीं भी कोई जगह नहीं है। आप अगर कह रहे हैं कि सरकार ने यह कानून लाकर संविधान के एक आर्टिकल का उल्लंघन किया है, तो आप भी क्या कर रहे हैं ये आपको देखना होगा। लखनऊ की तस्वीर देखिए कैसे कार को आग के हवाले कर दिया गया और सड़कों पर आपको पत्थर नजर आएँगे। किस तरीके से पुलिस जब पहुंचती है इस तरह के हिंसक प्रदर्शन को रोकने के लिए तो पत्थरबाजी की जा रही है। कुशीनगर की तस्वीर देख लीजिए, किस तरीके से लोगों को हिरासत में लिया जा रहा है, पुलिसकर्मियों को बल का प्रयोग करना पड़ रहा है और उसके बाद ये कहा जाता है कि पुलिस जो है वो दमनकारी बन चुकी है, पुलिस जो है लाठी के दम पर लोगों को मार पीट रही है और प्रदर्शन को खत्म करने की कोशिश पुलिसकर्मियों की तरफ से की जा रही है।
समाजवादी पार्टी इस कानून का विरोध करती है। जिस तरीके से भेदभाव के साथ और संविधान की धज्जियाँ उड़ा रही है भारतीय जनता पार्टी, लोकसभा राज्यसभा में तो समाजवादी पार्टी ने अपना पक्ष रखा ही है, वहीं इस काले कानून के खिलाफ हैं। हमारा लोकतंत्र धर्म के आधार पर कभी भी भेदभाव नहीं करता, हमारा संविधान भेदभाव नहीं करता। आखिरकार भारतीय जनता पार्टी इस तरह का भेदभाव जानबूझ करके कर रही है जिससे उन्हें कुर्सी मिलने में आसानी हो। ये केवल कुर्सी पाने के लिए काला कानून लाए हैं। CitizenAmendmentAct के खिलाफ समाजवादी पार्टी है, इसका विरोध करती है कि धर्म के आधार पर किसी की भी नागरिकता तय नहीं हो सकती है। हमारे देश की महानता यही है कि हर जाति धर्म के लोगों को हमने सम्मान दिया, उनको जगह दी है। हमारे देश की सबसे बड़ी पहचान यही रही है कि जो भी आया है भारत की धरती पर उसको हमने स्वीकार किया है। ये भारतीय जनता पार्टी जानबूझ करके भाईचारे को और देश के बीच में, आम लोगों के बीच में खाई पैदा करना चाहती है।
देखिए, हिंसा कहीं पे भी हो, किसी भी स्तर पे हो, हम ना पुलिस की हिंसा, हिंसा का जो है वो समर्थन करते हैं और ना ही हम भीड़ की हिंसा का समर्थन करते हैं।
और जो लोग गुमराह करने के षड्यंत्र में लगे हुए हैं, इस पूरे के पूरे मुद्दे को तूल दे करके अपनी राजनीतिक रोटियाँ सेकने की कोशिश कर रहे हैं, जनतंत्र की ताकत से जो परास्त हो चुके हैं, वो जनतंत्र को गुंडा तंत्र के माध्यम से उसका अपहरण करना चाहते हैं, उनको समझ लेना चाहिए कि उनकी ये षड्यंत्र साजिशें पूरी तरह से नाकाम होगी और जनता उसको मुँह तोड़ जवाब।
लोगों में एक किस्म का डर है। केवल मुसलमान नहीं, हिंदुओं के अंदर, सिखों के अंदर, क्रिश्चियंस के अंदर, सभी नागरिकों के अंदर ये डर है कि जब उन्हें कहा जाएगा कि आप साबित करो, कागज़ दिखाओ कि आप देश के नागरिक हो, तो इस देश में गरीबों के पास कागज़ नहीं है। सत्तर परसेंट से ज़्यादा लोगों के पास कुछ भी दिखाने को नहीं होगा, कागज़ दिखाने को नहीं होंगे, तो फिर उन लोगों को कहा जाएगा कि आप देश छोड़ के जाओ, तो वो कहाँ जाएँगे? ये देश तो अपना है, ये देश तो सब लोगों का है, यहीं पैदा हुए हमारे बाप दादा परदादे सब यहीं पैदा हुए, तो वो लोग कहाँ जाएँगे? हमारे साथ क्या होगा, क्या बर्ताव होगा? खासकर गरीब आदमी, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, सब लोग इस टाइम डरे हुए हैं। इस कानून से कुछ भी हासिल नहीं हो रहा।